हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रतीक ठक्कर एंड हम सब बहुत मेहनत करते हैं, पढ़ाई करते हैं, बट कई बार हमारे साथ ऐसा होता है कि हम पढ़ते तो है पर याद नहीं रहता। तो आज मैं इसी टॉपिक पे कुछ अमेजिंग ट्रिक्स बताऊंगा जिसका आप आज ही यूज करना एंड डेफिनेटली आपको बहुत फायदा होगा। So let's begin. The first and very important trick is visualization. Peshwa Bajirao हमें पढ़ने में आता था, शायद आपको वो पूरा चैप्टर याद नहीं होगा, बट अगर वही चैप्टर का मूवी यानी कि आपने बाजीराव मस्तानी देखी होगी तो पूरी मूवी कई डायलॉग के साथ याद रह गई होगी। रीजन, आपने अपने विजुअल memory का यूज किया। सो, जब भी आपको किसी भी चीज को याद रखना हो तो आप उसे विजुअलाइज करके याद करने का ट्राई करें, जिससे आपको लॉन्ग टाइम तक याद रह जाएगा। पर हर चैप्टर या क्वेश्चन के लिए करने जाएंगे तो काफी टाइम नहीं लग जाएगा। मैं कहूंगा नहीं, उसके लिए मेरे पास आपके लिए एक जबरदस्त उपाय है। एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है iKen Learning App, जहां आपको वन टू ट्वेल्व के लिए सारे सब्जेक्ट एंड चैप्टर्स के लिए अमेजिंग एनिमेटेड अट्रैक्टिव वीडियोस मिल जाएंगे। आप सोच रहे होंगे कि यार सीबीएसई वाले तो कितने लकी है, पर मैं बताऊं सीबीएसई के साथ साथ ये एप्लीकेशन आईसीएसई, आईएससी, गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, पंजाब, तमिलनाडु बोर्ड के लिए भी आपको अट्रैक्टिव वीडियोस प्रोवाइड करवाती है। और हाँ, आपको ये सारी चीजें 15 डेज के लिए फ्री में मिल जाएगी। तो वेट किस बात का, लिंक आपको कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब भी जाओ एंड इंस्टॉल कर लो iKen Learning App, शायद कहीं भूल ना जाओ। सो अब बात करते हैं सेकंड ट्रिक के बारे में and that is revise daily. जैसे अगर हम किसी चीज को अपने फोन या पीसी में कहीं सेव करते हैं, बट अगर हम उसे कुछ टाइम तक ओपन ना करें या जरूर ही ना पड़े तो हम भूल जाते हैं कि हमने कहां सेव की थी। तो सेम वैसे ही हमारे साथ पढ़ाई में होता है, और इसीलिए अगर आप डेली सेवन आवर्स पढ़ते हो तो मैं बस इतना ही कहूंगा कि उसमें से सिक्स आवर्स जितना आप न्यू स्टडी करें एंड वन आवर जितना आप रिवीजन करें। आपने उसी दिन पढ़ा होगा, सो रिवाइज करना भी बहुत आसान होगा एंड आपको आइडिया भी आ जाएगा कि आपको किस टॉपिक में और ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। सो जितना ज्यादा टाइम एंड क्विक रिवीजन होगा, याद रहने के चांसेस उतने ही बढ़ जाते हैं। और अगर रिवाइज करते टाइम पढ़ने का मन ना करे तो आप iKen Learning App से अट्रैक्टिव वीडियोस देख के भी अपना रिवीजन इजीली कर सकोगे। नाउ अब बात करते हैं थर्ड ट्रिक के बारे में and that is make audio file. जैसे हमने फर्स्ट ट्रिक में देखा विजुअलाइजेशन, पर कई बार विजुअलाइज करना पॉसिबल नहीं होता, तो आप उस टाइम उसका अल्टरनेटिव यानी कि ऑडियो फाइल बना लो। यहां अपना मकसद बस यही है कि जितनी हो सके उतनी अपनी इंद्रियों का यूज करना है, जिससे याद ज्यादा रहे।
यहाँ आपको डेफिनेशंस, फॉर्मूलाज, किसी लॉन्ग क्वेश्चंस के पॉइंट्स, ऐसे कई चीजों के आप चैप्टर वाइज ऑडियो फाइल बना सकते हो। और जैसे बार बार एक ही सॉन्ग हम सुनते हैं तो वो पूरा लिरिक्स अपने को याद रह जाता है, वैसे ही इसे बार बार सुनने से आपको बहुत ही जल्दी याद रह जाएगा। एंड मजेदार चीज तो ये है कि आप खाते खाते या ट्रैवल करते या कहीं पे भी ऑडियो सुन के अपना टाइम इन्वेस्ट कर सकते हो। वैसे ही अगर आपको पूरा चैप्टर रिवाइज करना हो तो आप Iken Learning App से वीडियो को ऑन करके रख दोगे तो आपका काम और भी आसान हो जाएगा। अब बात करते हैं last and fourth trick, that is mind maps. अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये रहता है कि लॉन्ग या हार्ड चीजों को याद कैसे रखें, एंड उसके लिए बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है मेरे पास। आप जो भी हार्ड या लॉन्ग टॉपिक है उसकी समरी बना लो और फिर उसमें से कीवर्ड्स चूज करके माइंड मैप क्रिएट कर लो, जिससे आपको याद इजीली रह जाएगा। एंड ऐसे अमेजिंग माइंड मैप्स भी आपको मिल जाएंगे Iken Learning App में। Iken Learning App has mind maps for all topics and chapters, जिसको देखकर और नोट्स को बनाकर आप किसी भी कॉन्सेप्ट को शॉर्ट समरी के तौर पर याद रख सकते हो। सो, याद रखने के लिए क्या करना है? Trick number one, visualization. Trick number two, revise daily. Trick number three, make audio files. Trick number four, mind maps और समरी मेकिंग। एंड इन सभी चीजों के लिए आपको बहुत काम में आएगा Iken Learning App. Link आपको कमेंट एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब भी जाओ और डाउनलोड कर लो एंड एंजॉय करो 15 days free trial right now. Please do like this video. जिनको अपना भाई मानते हो उनके साथ ये वीडियो शेयर जरूर से करो, जिससे उनको भी ये हेल्पफुल हो सके। Thank you so much. जय हिंद।